australia में कैसे हम फार्मासिस्ट बन सकते हैं, how to become a pharmacist in Australia, जानेंगे संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में। Hello everyone, welcome back to Pharmacy India Live. हम आज बात करने वाले हैं कि हम इंडिया से डी फार्मा कर लिए हैं या बी फार्मा कर लिए हैं या एम फार्मा कर लिए हैं या पीएचडी या फार्म डी, ठीक है, फार्मेसी का कोर्स हमारा हो गया है। तो मैं अब सोच रहा हूं कि सर मैं कैसे ऑस्ट्रेलिया में फार्मासिस्ट बन सकता हूं या बन सकती हूं, तो उसके लिए हमारी जनरल रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं। सर वहां पे सबसे पहला सवाल आ जाता है कि मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगा, कोई एक्सपीरियंस चाहिए होता है क्या, कोई एंट्रेंस एग्जाम देना होता है क्या, ठीक है, इंडस्ट्री में जॉब करनी है तो उसके लिए क्या-क्या हमारी जो है बेसिकली रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए। और सर सबसे अहम बात, अब ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं तो पैसा कमाने ही जाएंगे, तो वहां पर हमारी सैलरी कितनी होगी एक फार्मासिस्ट की, वो सब, तो ये सब क्वेरीज सर हमें सता रही हैं। तो अभी सबसे पहला सवाल मन में आ जाता है कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर हमें फार्मासिस्ट बनना है, वहां जॉब करनी है, तो उसके लिए सबसे पहला सवाल आ जाता है कि मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है। ऑस्ट्रेलिया में एक कैंडिडेट को फार्मासिस्ट बनने के लिए कम से कम उसका बी फार्मा यानी कि बैचलर ऑफ फार्मेसी कंप्लीट होना चाहिए, तब आप वहां पर फार्मासिस्ट बन सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए वहां पर, आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, जिस भी फील्ड में आपको जॉब करना है उसके लिए कोई एक्सपीरियंस नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपका जो है बी फार्मा कंप्लीट होना चाहिए, चाहे आपका एक्सपीरियंस है या नहीं है, आप फ्रेशर कैंडिडेट ही क्यों नहीं है, ठीक है। अब सर देखो, मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन पता चल गया सर, और सर ये भी पता चल गया कि एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, तो सर हमारा सिलेक्शन कैसे होता है। उससे पहले सर मैं डी फार्मा कंप्लीट कर चुका हूं, तो क्या मैं वहां पर जॉब कर सकता हूं? बेटा जॉब तो कर सकते हैं डी फार्मा कैंडिडेट्स, लेकिन वो एक असिस्टेंट फार्मासिस्ट के तौर पे काम करते हैं वेरियस डिपार्टमेंट्स में। वो एक फार्मासिस्ट नहीं कहलाते, वो असिस्टेंट फार्मासिस्ट कहलाते हैं। एक डी फार्मा कैंडिडेट वहां पर फार्मासिस्ट को असिस्ट करता है। किसको? जो फार्मासिस्ट हैं उनको असिस्ट करेगा, मतलब कि उनका एक सपोर्टिंग हैंड के तौर पे काम करता है। सर अब ये बता दीजिए कि वहां पर कोई एंट्रेंस एग्जाम होता है क्या, किसी एग्जाम के बिहाफ पे सिलेक्शन होता है एक फार्मासिस्ट का? देखो बच्चा लोग, वहां पर आपका जो एंट्रेंस एग्जाम होता है वो होता है कैप्स। कैप्स का मतलब कैप्स एग्जाम, जिसकी फुल फॉर्म होती है knowledge assessment of pharmaceutical sciences. ये आपका एक एंट्रेंस एग्जाम होता है, कहां पे? ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया वाले अपना एक कैप्स एग्जाम कराते हैं, ठीक है। वो आपने अगर क्वालिफाई कर लिया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है पहले, उसके बाद जब आप अलाउ, अलाउ किए जाते हैं, परमिशन मिलती है एंट्रेंस एग्जाम देने की। जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जैसे कि आपने बी फार्मा किया हुआ है या एम फार्मा, तो कॉलेजेस में जो है वो वेरीफाई करते हैं, ठीक है। डिग्री को वेरीफाई करेंगे, आपकी जो प्रॉपर किसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी कॉलेज की है, ये सब आप जो है इंडिया में रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं या नहीं है, जो रेजिडेंशियल है वो आपका परमानेंट है या नहीं है, ये सब चीजें चेक करने के बाद, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ओके होने के बाद, तब आप ये कैप्स एग्जाम जो है बेसिकली रिटर्न एग्जाम देते हैं इनका, जो कि आपका knowledge assessment of pharmaceutical sciences के नाम से जाना जाता है। सर एंट्रेंस एग्जाम का तो पता चल गया, लेकिन सर उसका एग्जाम पैटर्न क्या होता है एक फार्मासिस्ट के लिए, जो कैप्स यानी कि knowledge assessment of pharmaceutical sciences वाले कराते हैं, ठीक है, इसका एक एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा? तो बच्चा लोग इसके अंदर आपके मल्टीपल चॉइसेस आते हैं, ठीक है, मल्टीपल चॉइसेस क्वेश्चंस आते हैं हंड्रेड। अब मतलब कि इसके अंदर आपके दो पेपर होते हैं जो आपको पेपर देने होते हैं, वो दो पेपर होते हैं जिसमें hundred questions in each paper, ठीक है। साथ ही साथ यहां पर देखो कैंडिडेट को दो पेपर देने होते हैं जिसमें सौ क्वेश्चन हर एक पेपर के अंदर आपको मिलेंगे और लिमिट है आपकी दो दो घंटे दोनों पेपर्स की, टू आवर्स ईच, यानी कि दोनों पेपर्स के लिए आपको दो दो घंटे का समय मिलेगा। और साथ ही साथ जो पासिंग क्राइटेरिया रहेगा फिफ्टी फिफ्टी, यानी कि पचास पचास परसेंट दोनों पेपर में आपको लाने हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर सौ नंबर का है तो पचास नंबर पहले पेपर में और पचास नंबर दूसरे पेपर में आपको लाने अनिवार्य हैं, तभी आप इसके लिए क्वालिफाई माने जाएंगे, तभी आप ऑस्ट्रेलिया में आप एक फार्मासिस्ट की जॉब कर पाएंगे। ये तो रहा एग्जाम पैटर्न। अब बात कर लेते हैं कि सिलेबस क्या होता है इस कैप्स एग्जाम का, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे पहले पेपर के लिए, जो कि है आपका फर्स्ट पेपर। इसके अंदर जो सब्जेक्ट्स हैं वो है फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री और साथ ही साथ इसके अंदर आपका फार्माकोलॉजी एंड फिजियोलॉजी, जिसके अंदर आपका फिजियोलॉजी में एचएपी आ जाता है, ठीक है। तो एचएपी, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री और फार्माकोलॉजी, ये तीन सब्जेक्ट होते हैं पहले पेपर में। जो सिलेबस है आपका इन तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आते हैं, जो कि आपके पहले पेपर में सौ क्वेश्चंस आते हैं। दूसरे पेपर के अंदर जो आपका सिलेबस रहने वाला है, इसमें आपका सब्जेक्ट होगा फार्मास्यूटिक्स और साथ ही साथ थेराप्यूटिक्स। तो ये दोनों सब्जेक्ट्स इसके अंदर आते हैं। ये भी आपके सौ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इस पेपर में, दूसरे पेपर में भी। तो टोटल आपके हो गए दो सौ क्वेश्चन। हर एक पेपर के लिए आपको जो है बेसिकली दो दो घंटे का समय मिलेगा, टू आवर्स ईच, ठीक है, दो घंटे यहां, दो घंटे यहां, तभी आप जो है एलिजिबल माने जाएंगे। आपके फिफ्टी परसेंट इनमें जो है बेसिकली मार्क्स आ गए, पचास परसेंट पहले पेपर में, पचास परसेंट दूसरे पेपर में, तभी आप एलिजिबल होंगे, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे इस कैप्स एग्जाम को। अब बात कर लेते हैं कि जो कैप्स एग्जाम के सेंटर्स हैं इंडिया में, वो कहां कहां पर हैं। इंडिया के अंदर इस knowledge assessment of pharmaceutical sciences के जो सेंटर हैं इस एग्जाम के, वो पांच जगह हैं। एक तो है आपका बेंगलोर में, दूसरा है आपका चेन्नई में, तीसरा है आपका हैदराबाद में, चौथा है आपका मुंबई में और पांचवा है आपका न्यू दिल्ली में। ये टोटल आपके पाँच सेंटर हैं इस कैप्स एग्जाम के इंडिया के अंदर, जहाँ पे आपके एग्जाम्स कंडक्ट कराए जाते हैं और आप कैप्स के रिगार्डिंग इन पाँच सेंटर्स पे जाकर के इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हैं उनको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि कैप्स एग्जाम एक साल में कितनी बार कंडक्ट कराया जाता है, यानी कि एक साल में कितनी बार ये कैप्स एग्जाम होता है। तो बच्चा लोग, साल में चार बार ये पेपर कराया जाता है, ठीक है, साल में चार बार ये पेपर कराया जाता है। कौन सा? जो ये कैप्स एग्जाम होता है एक साल में चार बार कराया जाता है, जो ऑस्ट्रेलिया में फार्मासिस्ट बनने के लिए करवाया जाता है। अब बात कर लेते हैं कि वहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज क्या-क्या हैं। सर मुझे वहाँ फार्मासिस्ट बनना है तो वहाँ पर मैं कौन-कौन से डिपार्टमेंट में जॉब कर सकता हूँ? तो बेटा आप कर सकते हैं रिटेल फार्मेसी में, साथ ही साथ आप क्लिनिकल फार्मेसी में जॉब कर सकते हैं और आप हॉस्पिटल फार्मेसी में, ये तीन डिपार्टमेंट्स में वहाँ पर आप जॉब कर सकते हैं और बहुत अच्छी रेप्यूटेड जॉब होती है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। इन तीन डिपार्टमेंट्स में आप एक फार्मासिस्ट का काम कर सकते हैं। सर एक सवाल मन में और आ रहा है, मैं जो है इंडस्ट्री ज्वाइन करना चाहता हूँ, तो एक इंडस्ट्रियल फार्मासिस्ट बनने के लिए वहाँ पर क्या करना होगा, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं? तो उसके दो प्रोसीजर हैं, यानी कि दो स्टेप हैं। सबसे पहला है कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, कहाँ से आपने अपना जो है बी फार्मा किया हुआ है या एम फार्मा, ठीक है, वो सारा वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद सीधा आपका एक इंग्लिश टेस्ट कराया जाएगा, ठीक है। क्या कराया जाएगा? इंग्लिश टेस्ट कराया जाएगा। आपका कोई रिटर्न एग्जाम नहीं होगा, कोई कैप्स एग्जाम नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई होंगे और आपका इंग्लिश टेस्ट होगा। इंग्लिश में जिसकी फ्लुएंसी होगी, बड़ी अच्छी इंग्लिश आती होगी, क्योंकि वर्ल्ड में माना जाता है इंग्लिश दो कंट्रीज की बहुत जो थोड़ी सी जो है हमारी टिपिकल होती है, एक न्यूजीलैंड की और दूसरी ऑस्ट्रेलिया की, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जो है थोड़ी हाई स्टैंडर्ड में इंग्लिश बोली जाती है, ठीक है। ऐसा लगता है कि वो वर्ड्स स्किप कर रहे हैं, है ना। आपने इंटरव्यूज देखे हो, जैसे क्रिकेट देखते होंगे तो वहाँ पर जब हमारा जो है टॉस सेक्शन होता है या कमेंट्री होती है तो ऑस्ट्रेलियंस थोड़ा न्यूजीलैंड्स वाले जो थोड़ा हाई फाई इंग्लिश बोलते हैं, इसीलिए इंग्लिश में जिसकी फ्लुएंसी अच्छी है, जो बहुत अच्छी इंग्लिश बोल पाएगा, वो अगर इंग्लिश टेस्ट क्वालिफाई कर जाता है तो वो ऑस्ट्रेलिया की इंडस्ट्रीज में, फार्मेसी इंडस्ट्रीज में एक इंडस्ट्रियलिस्ट फार्मासिस्ट बन सकता है। अब सर हमें जानना है कि वहाँ सैलरी कितना होता है। सबसे मेन पॉइंट तो मेरा यही है कि सर देखो जॉब्स अपॉर्चुनिटीज का पता चल गया, इंडस्ट्री में क्या है और हमारा जो है बेसिकली एक फार्मासिस्ट बनना है तो उसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, एंट्रेंस एग्जाम होगा और कौन-कौन से डिपार्टमेंट है, सब जान ले। लेकिन सर वहाँ सैलरी कितना होता है, वो बस बता दीजिए। तो बच्चा लोग वहां पे सैलरी बहुत बढ़िया होता है, क्योंकि वहां पर पर आवर यानी कि प्रति घंटे के हिसाब से सैलरी दी जाती है, ठीक है। और अच्छी बात यह है अगर कोई ओवर टाइम करता है तो उनको ओवर टाइम भी अच्छा खासा मिलता है। अगर आप बेसिकली इनिशियल इनिशियल फेज से जॉब स्टार्ट करते हैं, मतलब एक साल के लिए आप वहां पर इंटर्न माने जाते हैं, इंटर्नशिप होती है आपकी एक साल की, उसके बिहाफ पे आपको हर घंटे 30 से 40 ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स आपको जो है प्रति घंटा यानी कि पर आवर आपको सैलरी मिलती है, 30 से 40 ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स, ठीक है, नॉर्मल डॉलर्स नहीं, ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स होते हैं जो ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है। 30 से 40 ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स आपको मिलते हैं एक साल तक के लिए जब आप वहां पर एक इंटर्न यानी कि एक इनिशियली जॉब स्टार्ट किए हैं। और एक साल के बाद जब आपको एक साल का एक्सपीरियंस हो जाता है तो आपकी सैलरी वहां पर 70 ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स यानी कि 70 ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स पर आवर प्रति घंटा पहुंच जाती है। आप ओवर टाइम करते हैं, एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, उसके हिसाब से भी आपको वहां पर पे किया जाता है, ठीक है। जो प्रति घंटे का आपका हिसाब है उसी को आपके एक्स्ट्रा ओवर टाइम में भी कंक्लूड किया जाता है, उसमें माना जाता है, इंक्लूड करते हैं और आपका सैलरी जो है बेसिकली बनता है। देखो कितना अच्छा सैलरी है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, 30 से 40 एक साल तक के लिए आपको वहां पर एक इंटर्न के तौर पर मिल रहा है 30 से 40 ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ऑस्ट्रेलियन डॉलर भी हमारा लमसम लमसम एक कह सकते हैं कि 50 से ऊपर ही है इंडियन करेंसीज में ना, ठीक है। 40 से भी लगाते हैं तो 2000 रुपए आपको एक घंटे के मिल रहे हैं, देखो, है ना। तो सैलरी बहुत अच्छा है वहां पर। मन में यही सवाल था जब हम बेसिकली बात कर रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया में फार्मासिस्ट बनना है तो क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, तो बेसिक रिक्वायरमेंट जो है वो आपकी क्या मन में रहती है कि सैलरी कितना होगा, उसी हिसाब से मैं प्लान करता हूं या करती हूं। तो सैलरी बहुत अच्छा है, ठीक है बच्चा लोग। तो ऑस्ट्रेलिया में आप बेसिकली फार्मासिस्ट कैसे बन सकते हैं उसकी जानकारी ली हमने आज के सेशन में। आप डी फार्मा फर्स्ट ईयर में हैं या डी फार्मा सेकेंड ईयर में हैं, डाउनलोड कीजिए pharmacy India mobile app Google Play Store से। उसके माध्यम से आप अपने hard copy study material order कर सकते हैं, नोट्स का भी और मॉडल पेपर्स का भी, चाहे डी फार्मा फर्स्ट ईयर में है या डी फार्मा सेकेंड ईयर में है। और मॉडल पेपर्स जो है आपको सॉल्व्ड मॉडल पेपर्स मिलेंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में टैबुलर फॉर्म में। साथ ही साथ जब आप वहां पर सर्च करेंगे डी फार्मा फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर ऐप के अंदर, तो आपको वहां पर टॉपिक वाइज नोट्स मिलेंगे, पीसीआई के लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे बायलिंगुअल लैंग्वेजेस में, चैप्टर वाइज मॉडल पेपर्स मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर्स मिलेंगे यूनिवर्सिटीज या डिफरेंट बोर्ड्स के, और साथ ही साथ ये आपका एक साल तक वैलिड रहने वाला है।
और आपको इसके माध्यम से एग्जिट एग्जाम की गाइडेंस भी मिलेगी। ठीक है बच्चा लोग, आप हमें वेरियस प्लेटफॉर्म्स पे फॉलो कर सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए pharmacy India live YouTube channel इसी तरीके की मोर अमेजिंग वीडियोस के लिए। आपको व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है 9389516306, सेव कीजिए और DPINDIA कैपिटल लेटर्स में टाइप करके भेज दीजिए, आप तक लेटेस्ट डी फार्मा अपडेट्स पहुंचते रहेंगे और साथ ही साथ एग्जिट एग्जाम की गाइडेंस भी आपको यहां पर मिलती रहेगी, संपूर्ण जानकारी भी मिलेगी। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल का क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हैं, इसके माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। और आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट pharmacyindia.co.in इसको भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पे भी लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे डी फार्मा से संबंधित और एग्जिट एग्जाम से संबंधित। हमारे वेरियस प्लेटफॉर्म्स के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, वेबसाइट का और साथ ही साथ हमारे चैनल का, आपको इनके लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। इसी तरीके की मोर अमेजिंग वीडियोस के लिए बने रहिए Pharmacy India Live के साथ।